Transition and Animation हम लोगों ने बहुत अच्छी तरह से सीका अब टाइम आ चुका है आप लोगों की Transition and Animation Skills को चेक करने का एक क्वेशन दूँगा आप लोगों को जो की आप सबको solve करना है वीडियो को लाइक ज़रूर करते ना है नीचे कॉमेंट सेक्शन में सिग्मा बैज हो भी लिग देना चलते हैं कम्यूटर स्क्वीन में लेट्स रोल दे इंट्रो अब जो एक्सराइस में आप लोगों को देना चाता हूँ वह है Transition and Animations के उपर तो वीडियो 48 के नाम से यहाँ पर एक फोल्डर में बनाने वाला हूँ और इस फोल्डर को बनाने के बाद इसको मैं खोलने वाला हूँ VS Code में यहाँ पर मैं Index.html के नाम से एक फाइल बना कर comment डालूँगा और क्या करूँगा कि यहाँ पर comment में आप लोगो को question दूँगा यह क्योंकि Transition and Animations से होने वाला है इसलिए हम Transition and Animations का प्रियोख कुरेंगे That was very easy to predict So अब आती है वो problem जो कि आप लोग को solve करना है आप लोगों को यह एक cube दिया हुआ है और यहाँ पर आप लोग को एक background दिया हुआ है आपने करना क्या है कि इस cube को यहाँ पर bounce कराना है कुछ इस तरह से एक ball की तरह और मैं इसको एक ball ही बना देता हूँ border radius देके तो मैं इसको border radius देदूँगा एक ball बनाने के लिए तो let's do it तो मैं यहाँ पर आऊँगा और यहाँ पर inspect करके जो मेरा box है इस पर मैंने कुछ CSS लगा रखिये मैं इसको border radius देदूँगा ठीक है border radius और यहाँ पर मैं इसको दूँगा कुछ इस प्रकार से such that यह एक ball बन जाए यह एक ball बन गई 58 pixels 69 pixels के बाद यह ball बन गई तो मैं इसको 70 pixels ही कर देता हूँ border radius और यह करने के बाद यह जो box है यह एक ball बन चुका है ठीक है और यहाँ semicolon लगाऊंगा और आप लोग देखो यह ball बन चुका है आपने करना क्या है कि इस ball को यहाँ पर कुछ इस तरह से बनाना ही यह ऐसे से करके एक real ball की तरह bounce करें यह एक physics का simulation है और आपने से कई लोगों को यह मुश्किल भी लगेगा लेकि मैं इसमें कुछ hints दूँगा आपको युकि मुझे पता है कि यहाँ पर थोड़ असा मुश्किल हो सकता है अब आप इस question को या तो transition से करो या animation से करो मुझे उसमें कोई problem नहीं है at least मैं तो इसको इसी तरह से solve करूँगा दो अलग-अलग animations बनाओ अगर आप किसी भी ball को bounce कराना चाते हो तो उसकी जो y axis में trajectory होती है वो कुछ इस प्रकार से होती है कि उसकी speed घटती जाती है तो ऐसे animation के बारे में सोचो कि speed उसकी घटती जाए पहले y का animation बना लो फिर x का animation बना लो और x का animation किस प्रकार से रहेगा linear रहेगा क्योंकि वो आपकी जो speed x में वो घटती नहीं है और अगर आप लोगो ब्रूगल समझ में नहीं आ रहा है कैसे करना है तो आप try करो इसको x axis में आपको क्या करना है यहां से लेकर यहां तक पहुचाना है और y axis में आपने क्या करना है कि यहां से यहां तक और यहां से यहां तक पहुचाना है such that कि जब यह यहां से यहां तक आ रहा है तो इसकी speed घटती भी 0 हो जा रही है और उस animation को आपको backwards repeat करा देना है वो कैसे करना है यह मैंने बताया था animation वाले video में और दोनों animations को एक साथ चिपका देना है that's it एक linear animation और एक constant animation यह आपको decide करना है और अगर आप transform से करना चाते हो तो sorry transition से करना चाते हो तो transition से भी आप लोग कर सकते हो तो यह आपकी जो है मर्जी होगी मैं आपको कुछ नहीं कहूँगा इसमें solution में इसके मिलते हैं हाँ मुझे पता है थोड़ी सी advanced exercise है but I want all of you to attempt it at least attempt करना और नहीं होती है न कोई बात नहीं यार solution में आना सुनना मेरी बात कोई दिक्कत नहीं है नहीं होती ना कोई tension नहीं है अपने आपको बेकार मस समझना इन exercises को आप लोग ऐसा मस समझना कि यार अकर नहीं होई तो आप बेकार हो बहुत सरा लोग exercise को ऐसा समझते कि यार exercise का मतलब कि आप इसको नहीं कर पारे हो तो आपको समझ में नहीं है नहीं actually मैं exercise से आपको बताऊँगा complex animations कैसे बतने फिस simple animations हलवा लगेंगे आपको आपका confidence उपर जाएगा तो इस codes को करने के बाद आपको मैं एक बहुत successful web developer बनाना चाहता हूँ कि यार कहीं फस हो गई ही नहीं तो इस तरह की काम नहीं करेंगे codes में तो यह नहीं हो पाएगा यसा ति मुझे से जरूर करने में इस वीडियो में इतना ही गाइज थांक यू सो मच गाइज पर वाचिं इस वीडियो और आवल सी यू नेक्स ताइम